मंच को प्रणाम करती हूँ भोपाल की इस पवित्र भूमी को शीष नबाते हुए मंच पे विराजे अदर्णी बेरागी जी को नमन करते हुए तमाम अग्रस साथियों को नमन करती हुँ आपका स्वागत करती हुँ चार पंक्तियों से आप तक पहुचने का प्रयास करती हुँ इन पंक्तियों से आपके बीच पहुच जाओंगी तो मुझे थोड़ी हिम्मत और हसला आजाएगा बहुत अच्छा ये कारेकरम चल रहा है कि दोस्त उर्दू की हूँ हिंदी की निगहबान हु में गीत और घजलों की खोई हुई पहचान हु में हो सके तो मुझे थोड़ी सी मुख़ दे आपके शेहर में एक रात की मेहमाल में बहुत अच्छे बहुत अच्छे पच्चेस लाक मिलने हैं फिलेट लेलो यहीं रामेश्षवजी दे रहे हैं यहीं रहो रात बर क्या मैं तो सरकार का प्रचार कर रहा हूं आपने समझे रहे हैं बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं और बहुत हाजिर जवाब है मैं तो चाहा रही हूं कि सिदे सिदे कवीता पढ़ लिया जाए लेकिन अब यह मानने को तयार नहीं है बीच बीच में बोलते रहेंगे तो चार पंक्तिया अगर आपका आदेश हो तो इनके श्रीर चड़नों तक पहुंचा दें कहे रात अमावस की परजिल मिलाता है यह पंक्तिया कुमार जी तक आपकी तालियां पहुंचाएंगी लंगूर हो के शेर में से यांख मिलाता है पुल बाके विहारी लालकी अंदोलन समाप आप पड़ो देवी पड़ो आज आप पड़ो जब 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 चक्कर क्या है कि जबाब तो मैं आपको देदू पर क्या है कि अभी इस वीडियो को काट के करल को चला देंगे वो और तो मेरे पक्षम कोंसी सुनिया गंधी बोलना आ रही है बहुत अच्छा सुन रहे हैं इन सब चीजों की कोई आवशकता नहीं है मैं शुरू से देख रही हूँ आपने कविता का सम्मान किया है कविता से प्रेम किया है तो मैं सीधे सीधे कविता से जोड़ने का प्रयास करती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप अच्छा सुन रहे हैं तो मैं भी कुछ अच्छा कर सकूँ सुन्येगा स्वागत है एहसास की बात आप तक पहुचाती हूँ महबबत की बात करती हूँ गीत और गजल लिखना कही न कही मेरा धर्म है चार पंक्तियों से आपको जोड़ती हूँ फिर गीत तक ले जाने की कोशिस करती हूँ सुन्येट है कि किस तरहां मान लू पराए हो किस तरहां मान लू पराए हो ओ मेरी रग रग में तुम समाए हो घर मेरा बन गया है ताज महल जब से तुम जिन्दगी में आए हो बहुत अच्छे बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छे बहुत अच्छे और जब मैं घर से चली तो एक हिसास और मेरे मन में पनपा वो हिसास आप तक पहुचाती हूँ सुनेगा कि प्यार के दीप जल रहे होंगे और ख्वाब करवट बदल रहे होंगे तू भी तैयार हो के चल शबनम वो भी घर से निकल रहे होंगे बहुत अच्छे बहुत अच्छे शमाना बहुत अच्छे बहुत बहुत शुक्रिया मुझे लगता है कि मैं कहीं न कहीं आप तक पहुच गई हूँ सिदे सिदे गीस से जोडती हूँ बहुत अच्छे अभी आपको यहां कविताय सुननी है समर भया आगए हैं इनी के आदेश से मैं आपके बीच हूँ मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ सुनेगा कि कभी गलियों में आए कभी छट पे बुलाए मुझे करे वो इशारे गड़ी गड़ी थोड़ा सा बता दीजेगा कि गीत किस तरह से सुनते हैं कि कभी गलियों में आए कभी छट पे बुलाए मुझे करे वो इशारे गड़ी गड़ी कहा भागू कहा जाओ केसे पीछा में छुड़ाओ कहां भागू, कहां जाओ, कैसे पीछा में छुड़ाओ मेरे सर ये मुसीबत पड़ी, पड़ी कभी गलियों में आए, कभी छट पे बुलाएं तालिया कमजोर है, मैं बहुत दिल और महनस से गीत पड़ रही हूँ तो आपकी तालिया भी बातुरानी काई बहुत बहुत शुक्रिया कामशोर जी न भी बढ़ा है तो मेरे पसल आए गया सुझेगा किस बात का है इकरार मुझे करता है वो बेहत प्यार मुझे इस बात का है वो कर रहा तो तुम को चिला रहा इस बात का है इकरार मुझे करता है वो बेहद प्यार मुझे मेरे दिल का शेहजाद करयान का जो वादा मेरे दिल का शेहजादा करयान का जो वादा मैं उम्र पिता तूँ खड़ी कभी घलियों में आये कभी छट पे बुलाएं मुझे कर वो इशारें कड़ी गड़ी यह मुखला खामोश है यह नहीं बजा रहा है मेरी सब दूर नज़र रहती है शुक्रिया और बुझ जाए ऐसी आग नहीं यह सचाई है राग नहीं बुझ जाए ऐसी आग नहीं यह सचाई है राग नहीं मैं हूँ उसकी दीवानी चाहे भेजो काला पानी मैं हूँ उसकी दीवानी चाहे भेजो काला पानी से है लोंगी सजा आए कड़ी कड़ी कभी गलियों में आए कभी छट पे बुलाएं मुझे करे वो इशारें गड़ी गड़ी और ये बंद खास तोर पर आप तक पहचाती हूं समझ में आजाएं तो महबबतों से नवाज लीजेगा सुनियेगा कि सोने नहीं देती रातों को पढ़िया पढ़िया सोने नहीं देती रातों को सुनती ही नहीं मेरी बातों को कभी रोके मेरी गाड़ी कभी खिंचे मेरी साड़ी कभी रोके मेरी गारी कभी कीचे मेरी सारी दो जील से आके बड़ी बड़ी कभी गलियों में आए कभी छत पे बुलाए मुझा गरे वो इंशारे कड़ी कड़ी ओर अंतिम बन निवेदन करती हूँ सागत है बड़ी महबबतों सो सुन लिए आपने शुक्र गुजार हूँ कि ये नामो नसब शब नम अब क्या इस प्यार में मजभ वजभ वजभ क्या अचा है, अचा है ये नामो नसब शब नम अब क्या इस प्या नहीं नहीं, बहुत थे ये नामो नसब शब नम अब क्या इस प्यार में मजभ वजभ क्या छोड़ू मज़ी दोशी वाला मैं बना के उसकी माला अपनी सासों की लड़ी का भी घलियों में आई का भी छद बे बुलाएं जगरें वो इशारें का भी बुलबा के विहारी लहा मित्रो विशेष एक गीत के लिए मुझे आदेश है कोमी एकता का ये मंच जहां शकील भाई बेटे हैं शबाना शबनम बुलाई जाती है कलमकार अपनी धर्म का निर्वा करना चाहता है मैं सिर्फ यह कहना चाहती हूं कि मैं देश की वो बेटी हूं जो हिंदुस्तान की बे अमर जी का मैं वो दो मुक्तक आपके वीज पढ़ती हूं थोड़ा सा एक ट्रेक बदलती हूं कहीं न कहीं अपने कलम का जो धर्म है उससे निभाने की कोशिश करते हैं स्वागता शबाना फड़िए स्वागता कि वक्त की मांग है अब होश्यू में आओ लोगो वक्त की म अपने हाथों से न घर अपन जलाओ लोगो बाद में हिंदू मुसलमान सिक इसाई बनो बाद में हिंदू मुसलमान सिक इसाई बनो पहले इंसान जरा बन के दिखाओ लोगो पहले अच्छा है शबाना बहुत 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 शुक्रिया बंदे मातरम मेरा एक गीत है वो गीत आप तक पहुचाती हूं खास तोर पर मेरा मन है कि इस मंच पवित्र मंच से पानी नहीं पीना है गीत आप तक पहुचाते हूं एक बार ताली बजाकर थोड़ा सा अपने राष्ट भगत होने का सुबूत दे दीजेगा मैं कोशिस करती हूं कि वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम अपनी जन्म भूमी को अपनी जन्म भूमी को नमन करे हम बन्दे मातरम बन्दे मातरम बन्दे मातरम बन्दे मातरम तालियां कमजोर हैं मुझे लगना चाहिए कि आपके दिलों में देश भक्ती का भी वो अजीम जजबा है जिसको हम सलाम कर रहे हैं कि जनन जनम भूमी, स्वर्ग से महान है इस में ही सम्मान है इसमें आनुबान है इसमें ही सम्मान है अर्य माटी के कज का माटी के कज का पोज करेकं बहुत अच्छे बाद और बन्य वेदन करती हूँ स्वागत है कि वैसे तो पसंद है हमको सदामन वैसे तो पसंद है हमको सदामन फिर बिजि जुबा पे ना हो वन्दे मातरम देश द्रोही उस जुबा को काट लेंगे हम वन्दे मातरम वन्दे मातरम वन्दे मातरम वन्दे मातरम बाद अच्छे बाद अच्छे झाल झाल